यह सोगत है आपका मेचले क्लास में तो दोस्तो आज इस वीरियो में मैं बताउँका आपको एक सिरप के बारे में जिसका नाम है कॉलिकेट सिरप मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊँका क्या difference है kolicate syrup में और आपके kolicate drops में तो चलिए दोस्तो स्टार्ट करते हैं इससे पहले मैं request करता हूँ मेरे इस channel med stud class को subscribe कीजिए वीडियो को share और like कीजिए दोस्तो तो दोस्तो यहाँ पर देख सकते kolicate syrup यह लिखा हुआ है gas के लिए यानि बच्चे में का pack आ जाएगा जिसका price होगा नियरली 111 रुपीज यानि 111 रुपे में आपको मिल जाती है यह safe और अच्छी syrup है दोस्तो इसके अंदर dill oil, fennel oil और विट समति कौन होती है लेकिन यादर कि यह दोस्तो कितनी भी simple सी दवाई हो आपको डॉक्टर की सला के बगएर, परची के बगएर consult के बिना कोई भी दवाई मत दा लिए क्यूंके problem कुछ और होता है unnecessary आप दवाई डालते हो और complication में आ जाते हो इसलिए कृपिया करके बच्चों के मामले में या बड़ों के मामले में भी की सला बहुत important होती है तो दोस्तो कोलिकेर सीरप जो होता है यह आपके जो पेट में जाता है usually यह पेट दर्द, mild पेट दर्द होता है बच्चों में जहाँ पर कुछ समय के लिए होता है फिर वो पेट दर्द चला जाता है अगर असली में जो फेट दर्द होता है जैसे कि मानों कि appendicitis होता है urine infection का होता है kidney में infection हो वो दर्द कभी भी नहीं जाता है यानि जब तक कि वो जो problem हो ठीक नहीं होती तब तक नहीं जाता है इसलिए यह आप try कर सकते हो यह आपको 2.5 ml minimum age आपको होनी चाहिए 2 से लेकर 4 साल तक minimum उतने बड़े होना चाहिए उससे पहले आप drops यूज कर सकते हो यह dry ml दो बार या एक time यूज कीजिए बहुत अच्छा रहेगा results बहुत excellent है दोस्तों इसके और इसके अंदर जो होता है natural contents भी है और एक alopatic drug भी है समयतिकोन तो इसी लिए कृपिया करके देखकर इस्तमाल करें डॉक्टर की पर्ची के बगर इस्तमाल ना करें अगर पेट दद इससे ज्यादा होता है या तो सबसाइड नहीं होता है कम नहीं होता है तो आपको डॉक्टर की सलाफ फिर से लेनी होगी अल्ट्रासंड अब्डामिन स्कैन करना होगा कि देखना होगा कि क्या कारण है तो चलिए दोस्तों थैंकी सो मच्छ सब्सक्राइब कीजिए शेर कीजिए और लाइक कीजिए इस वीडियो को टेक केर बाई